हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का jazba study point में। दोस्तों, आज की इस video में बात करने वाला हूं कि manushya me ling nirdharan kaise hota hai, यानी सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे होता है। तो चलिए आइए इस video की शुरुआत करते हैं। और शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब के बटन होगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाइए ताकि आने वाले जितना भी अपकमिंग वीडियोज है उसका नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर लिखे हैं manushya me ling nirdharan। Manushya me ling nirdharan कैसे होता है, इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना है कि मनुष्य के शरीर में कितने जोड़े gunsutra पाए जाते हैं। तो आपको याद रखना है मनुष्य के शरीर में 23 जोड़े gunsutra पाए जाते हैं। कितने जोड़े? 23 जोड़े gunsutra पाए जाते हैं। और ये जो gunsutra होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होता है एक्स एक्स और दूसरा का होता है एक्स वाई। जैसे कि आप समझिए, अब यहाँ पर एक मनुष्य का मतलब क्या होता है, मनुष्य का मतलब या तो स्त्री या तो पुरुष। तो मनुष्य में जो gunsutra होता है तो वो दो प्रकार का है, पुरुष में होगा एक्स एक्स और प्लस तेईसवां जोड़ा जो होता है, बाईस जोड़ा जो होता है एक्स एक्स के रूप का होता है और तेईसवां जोड़ा एक्स वाई के रूप का होता है। महिला में भी क्या होता है, एक्स एक्स होता है बाईस जोड़ा, लेकिन तेईसवां जोड़ा इन, इन लोगों में एक्स एक्स होता है, इनमें वाई नहीं होता है। अब निर्धारण कैसा होता है इसको समझिए। तो देखिए, मनुष्य के शरीर में 23 जोड़े gunsutra होते हैं, जिसमें से 22 जोड़े जो gunsutra होते हैं एक ही प्रकार के होते हैं और ये स्त्रियों या पुरुषों में एक्स एक्स के रूप में जाने जाते हैं। और ये जो gunsutra होते हैं शिशु के रंग, लंबाई, शारीरिक बनावट के लिए जिम्मेवार होगा। मतलब शिशु का रंग कैसा होगा, लंबा होगा कि बौना होगा, कि मुंह ढचकल रहेगा कि पचकल रहेगा, शरीर की आकृति कैसी होगी, इन सारे के लिए अगर कोई जिम्मेवार है तो मनुष्य के शरीर में पाए जाने वाला 22वां जोड़ा gunsutra। लेकिन 23वां जोड़ा जो gunsutra होता है वो भिन्न प्रकार का होता है। वह स्त्रियों में एक्स एक्स के रूप में और पुरुषों में एक्स वाई के रूप में जाना जाता है। और ये जो gunsutra होता है लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेवार होता है। मतलब जन्म लेने वाला बच्चा लड़का होगा कि लड़की, 23वां जोड़ा gunsutra से ही मालूम चलता है। अब डिटर्मिनेशन कैसे होता है इसको इस प्रकार समझिएगा, जैसे कि हम यहाँ आप देख सकते हैं एक शिशु का लिंग निर्धारण कैसे होता है। जैसे कि लिंग निर्धारण जो होता है अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा होता है। और यहाँ पर देखिए 22 जोड़ा gunsutra पाया जाता है, 23वां जोड़ा भिन्न प्रकृति, प्रकृति के होता है। तो 22 जोड़े gunsutra में से एक जोड़ा जो gunsutra है इसमें से आ जाता है, पुरुष में से आ जाता है, और एक जोड़ा जो होता है ये 22 जोड़े में से एक जोड़ा इसमें से आ जाता है, महिलाओं में से आ जाता है। तो एक्स एक्स हो गया, शरीर बन गया। अब लिंग निर्धारण के लिए हम यहाँ पर लिखे हैं एक्स वाई। अब पुरुष का जैसे कि यहाँ पर वाई gunsutra, महिलाओं का एक्स gunsutra यहाँ पर मिल गया है, यानी 22, यहाँ पर देख सकते हैं X, X X plus X Y. इससे नवजात शिशु क्या होता है, लड़का होता है। और उसके बाद फिर यहाँ पर समझिएगा पुरुष का एक्स गुणसूत्र फिर महिला के एक्स गुणसूत्र, शरीर बन गया। और लिंग निर्धारण में देखिए, अगर पुरुष का एक्स गुणसूत्र महिला के एक्स गुणसूत्र एक्स गुणसूत्र के से निषेचित हो जाता है तो नवजात शिशु लड़की होती है। आप इसको इस प्रकार समझ सकते हैं, यदि पुरुष का एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु महिला के एक्स गुणसूत्र वाले अंडाणु से निषेचित होता है तो नवजात शिशु लड़की पैदा होती है। वही जब पुरुष का वाई गुणसूत्र महिला के एक्स गुणसूत्र से निषेचित होता है तो नवजात शिशु लड़का पैदा होता है। तो इस प्रकार मनुष्य के शरीर में लिंग का निर्धारण होता है। तो आप समझ सकते हैं कि मनुष्य के लिंग निर्धारण में स्त्रियों की कोई भूमिका नहीं है। हालांकि हमारे समाज में अगर किसी स्त्री को लड़का पैदा नहीं होता है तो स्त्री को ही दोष दिया जाता है, जो कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से गलत है। तो चलिए आइए हम बात अब हम बात कर लेते हैं मुकुलन और द्विखंडन के बारे में। तो हाइड्रा में अलैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं और अमीबा में अलैंगिक जनन को द्विखंडन कहते हैं, आपको याद रखना है। और हाइड्रा में अलैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं, क्या कारण है? क्योंकि हाइड्रा जो जंतु हैं उसमें जब अलैंगिक जनन होता है तो उसके शरीर में उभार आने लगता है। अब वो उभार होने के बाद वो क्या होता है कि वो धीरे धीरे वो शरीर से अलग हो जाता है। तो इस प्रकार अलैंगिक जनन की क्रिया उसमें होती है। अमीबा में जो अलैंगिक जनन होता है उसे द्विखंडन कहते हैं। अब अमीबा में क्या होता है, अमीबा अमीबा के शरीर में केंद्रक पाया जाता है। तो धीरे धीरे विकसित होकर क्या होता है, अमीबा का शरीर दो अलग अलग भागों में बट जाता है, जिससे इसका दो भाग बट जाता है, इसीलिए इसे हम लोग द्विखंडन कहते हैं। यानी अमीबा के अलैंगिक जनन को द्विखंडन कहते हैं। आपको एक और चीज़ याद रखना है, आंतरिक निषेचन। आंतरिक निषेचन किसे कहते हैं? जब निषेचन क्रिया शरीर के अंदर होती है तो उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। किसके किसके अंदर होता है? तो मानव, पशु, पक्षी के अंदर क्या होता है, आंतरिक निषेचन होता है। एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। और बाह्य निषेचन यानी निषेचन की क्रिया जब शरीर के बाहर होगी तो उसे बाह्य निषेचन कहेंगे। जैसे मछली, मेढक के इत्यादि के शरीर में क्या होता है कि बाह्य निषेचन होता है। अब निषेचन क्या होता है, जब पुरुष का एक्स गुणसूत्र महिलाओं के एक्स गुणसूत्र संयुग्मित होता है तो इस प्रकार के प्रक्रिया को निषेचन कहा जाता है। पुरुष के गुणसूत्र एवं महिलाओं के गुणसूत्रों का शॉर्टकट में कह सकते हैं मिलना ही निषेचन कहलाता है। तो I hope इस video में मैंने आप सभी को जो भी जानकारी दिया हूँ हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। फिर भी अब अगर कहीं आपको कहीं दिक्कत है, कहीं अगर सुझाव देना है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और लास्ट में एक और बात कहेंगे, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब के बटन जरूर दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले video में, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।